का पर्व अब चुनाव सिर पर है, इसमें भागीदारी के लिए ये वार्ता आयोजित की है। जैसे राजशाही में पहले सर्व समाज की भलाई की गारंटी राजा की और सुरक्षा की भी जिम्मेवारी राजा की होती थी। गांव बस्ती में ये भार गांव के मुखिया या ठाकुर साहब का होता था। लेकिन 1947 के बाद राजशाही खत्म होने पर अब लोकशाही आ गई है, तो ये गारंटी भारत के संविधान पार्ट तीन और पार्ट चार में फंडामेंटल राइट्स और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में ये गारंटी निहित है। किसी व्यक्ति के पास समाज कल्याण की, सुरक्षा की, वेलफेयर की गारंटी भारत के संविधान में नहीं है, ये संविधान में ये गारंटी है। उस गारंटी को हम चाहते हैं, ये समाज चाहता है कि हम उस गारंटी को, संविधान को, संविधान सम्मत चीजों को लागू करवाने के लिए वंचित, दलित और उस वर्ग को जो अब तक दूर रखा गया है, खाली पेट भरने से, अनाज से पेट भर सकता है, लेकिन उसके स्वाभिमान और उसका जो मान सम्मान, संविधान की जो मूल भावना है, उसको दिलवाने के लिए Rajput समाज लामबंद हुआ है। क्योंकि भारत के संविधान में ही, मतलब आर्टिकल 243 डी और आर्टिकल 243 टी स्थानीय चुनाव, लोकल बॉडीज के इलेक्शन और पंचायती राज में आरक्षित सीटें रोटेशन के हिसाब से की जाती हैं, लेकिन पार्लियामेंट की सीटें और विधानसभा की सीटें रोटेशन की बजाय आबादी के हिसाब से की जाती हैं कि भाई जिसमें एससी की जहां आबादी ज्यादा हो। तो ये विसंगति है, उसका उदाहरण हमारे सामने है। उन्नीस सौ बावन से लेके 2024 तक हरियाणा की अंबाला और Sirsa Lok Sabha seat as it is reserve चली आ रही हैं। विधानसभा की मुलाना, बावल, झज्जर, पटौदी, कलानौर, बवानी खेड़ा, मतलब 10 सीटें 17 में से एज इट इज चली आ रही हैं। हमारा अभियान है कि इस बात को हम सड़क से लेके सर्वोच्च न्यायालय तक और चुनाव में भी एक मुद्दे के रूप में कि 2026 का जो डिलिमिटेशन होने जा रहा है उसमें विधानसभा और Lok Sabha की सीटें भी रोटेशन के हिसाब से की जाएं। रोटेशन के हिसाब से करने से ये लाभ होगा कि आज खाली Lok Sabha के लिए अंबाला या सिरसा के एससी को ही क्यों प्रतिनिधित्व मिले, जबकि हर Lok Sabha हर विधानसभा सीट पर 18% से लेके 22% तक एससी समाज की आबादी है। उनको तो एक किस्म से अछूत समझ के, एक तरफ हम छुआछूत खत्म करने की बात करते हैं और एक तरफ हमने जैसे गांव में चमार की ढाणी है, धानक की ढाणी है, वाल्मीकि की बस्ती है, इस तरह से आपने पिछले 75-77 साल से पटके हुए उनको अछूत किया हुआ है। चंडीगढ़ में भी एससी समाज की उतनी ही भागीदारी है। अगर रोटेशन से नहीं हुआ तो कभी भी चंडीगढ़ से तो कोई एमपी बन ही नहीं सकता एससी समाज का। तो हम इस चक्र को राजपूत प्रतिनिधि सभा तोड़ना चाहती है और रोटेशन से करवाना चाहती है, ताकि एक बार जब चंडीगढ़ आरक्षित हो जाएगी और यहां से आरक्षित एससी समाज का कैंडिडेट निर्वाचित होगा, अगली टर्म में जब चंडीगढ़ सामान्य सीट हो जाएगी तो जो आरक्षित जीत कर गया था आरक्षित सीट से, उसकी परफॉर्मेंस को देखते हुए सामान्य सीट से भी हम उस आरक्षित वर्ग को कैंडिडेट बनाएंगे। जब ये भेदभाव भी आगे चल के खत्म होगा और संविधान की जो मूल भावना है वो भी कहीं ना कहीं पूरी होगी और एक समाज में पूरी समरसता, समानता वो आएगी।
ये
मौजूदा 2024 के चुनाव में
2024 के चुनाव के मद्देनजर आपकी Rajput समाज, समाज की डिमांड क्या है, मांग क्या है, ये बताइए आप।
दो, 2024 के विधान, Lok Sabha के चुनाव के लिए और अभी कयास ही लगाए जा रहे हैं, हो सकता है कि विधानसभा का चुनाव भी साथ हो जाए, क्योंकि वन नेशन वन इलेक्शन इनका
वो नहीं हो रहा, वो फिलहाल नहीं हो रहा सर। आप Lok Sabha चुनाव के लिए 2024 के लिए आपकी क्या डिमांड है आपके महासभा?
उसकी हमारी डिमांड हमने खाली कहने से ही नहीं, ये एक स्मारिका 1930 से और 2019 तक का इसमें हमने डाटा दिया है। हरियाणा की 90 विधानसभा सीटों में से 18 विधानसभा में राजपूत अलग-अलग कार्यकाल में जीत कर आया हुआ है। इसका मतलब करनाल Lok Sabha सीट, कुरुक्षेत्र Lok Sabha सीट, गुड़गांवा, फरीदाबाद और भिवानी महेंद्रगढ़ Lok Sabha सीट पर हमारा क्लेम बनता है। हमने दो सीटें कम से कम राष्ट्रीय पार्टियों से मांगी हैं। राष्ट्रीय पार्टियां अगर हमारी बात नहीं मानेंगी तो क्षेत्रीय पार्टियों से और फिर निर्दलियों को भी मैदान में उठाएंगे। और जो 18 पर सीटें हम जीत चुके हैं आने वाले विधानसभा चुनाव में, उन 18 सीटों पर और दो सीटें फालतू बढ़ रही हैं, उन पर हम अपना क्लेम और अपना पराक्रम दिखाने का काम करेंगे।
अगर कोई पार्टी जो आपकी डिमांड है, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि इन सीटों में हमें Lok Sabha में या विधानसभा में प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, नहीं अगर आपको प्रतिनिधित्व देती है तो फिर आपका क्या फैसला होगा?
वही मैं हम पहले राष्ट्रीय पार्टियों से हमने बाकायदा उनको मेल भी कर दिया, रजिस्टर्ड पोस्ट पे डाल दिया, मिल भी लिए कि भाई आपके पास हमारे समाज के योग्य और पात्र उम्मीदवार हैं, हमारे कहने से मत दो, अपने पार्टी के लोगों को टिकट दो, नहीं दोगे तो हम रीजनल पार्टीज को अप्रोच करेंगे, रीजनल पार्टीज भी नहीं देंगी तो हम कोशिश करेंगे कि निर्दलीय चुनाव लड़ा जाए। 2019 में भी नैनपाल रावत मोदी लहर को धता बताते हुए पृथला से विधायक बना। महाराष्ट्र में नवनीत राणा जो है वो निर्दलीय पार्लियामेंट का चुनाव भी जीती है।
सर एक तरफ तो आप रोटेशन के आधार पर टिकटों की आरक्षण की बात करें दूसरी तरफ कह रहे हैं कि चूहा छाप खत्म करेंगे फिर आप Rajput समुदाय के लिए टिकटें मांग रहे हैं।
नहीं, आज जो
क्या आपको लगता है कि Rajput समुदाय को प्रतिनिधित्व नहीं मिला है? हिमाचल देखें हर लंबे समय से सीएम वही बनते आ रहे हैं।
मैं ये कह रहा हूं कि आर्टिकल 38 संविधान, भारत के संविधान की, भारत संविधान का आर्टिकल 38 वो कहता है,
वर्तमान यूपी के सीएम भी राजपूत हैं। संविधान तो एस सी को ही आरक्षण दे रहे हैं सर वो तो किसी को नहीं देता।
नहीं नहीं आरक्षण की बात नहीं कि भाई जहां असमानता है, जहां किसी को राजनीतिक षड्यंत्र के तहत उसको वंचित किया जा रहा है, वहां उसको प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। अगर हिमाचल प्रदेश में किसी भी जाति वर्ग को वंचित किया जा रहा है राजनीतिक षड्यंत्र के तहत, उनको पूरा हक है कि वो अपनी बात रखें, अपना क्लेम पुटअप करें।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।